Okay, a very good evening to all of you. Welcome to Let's Crack Bank Exams. मेरा नाम है शुभम, आपका Reasoning मेंटोर। शुरुआत करते हैं आज का Session Puzzles का Shark Tank। आज है क्लास 8 और करेंगे 5 पजल्स अगेन एक ज़बरदस्त तरीके से, एक एनर्जी रख के, ठीक है ना। देखो भाई, मेरी तबीयत थोड़ी सी खराब है, बहुत ही ज़रा सी, लेकिन एनर्जी ज़बरदस्त रखने की कोशिश अपन भी करेंगे, तो आपकी तरफ से भी मुझे वो इनपुट चाहिए ज़रूर होगा, ठीक है ना। एनर्जी रहनी चाहिए, क्योंकि जब हम क्वेश्चन सॉल्व करते हैं, वो क्वेश्चंस जो हमारे कंफर्ट जोन के थोड़े से बाहर हैं, फॉर एन एग्जांपल पजल्स थोड़ा सा कंफर्ट जोन से हटके होती हैं, क्योंकि यहाँ पे कहीं ना कहीं प्रॉब्लम्स आ जाती हैं, तो वहां पे हमको एनर्जी अपनी डबल रखनी पड़ती है, सो that कि हम वो चैलेंजेस को बीट कर सकें। करेक्ट है? चलो Session को एक बार फटाफट से शेयर कर दो। पांच पजल्स, <clears throat> पांच क्वेश्चंस जबरदस्त तरीके से अपन करने वाले हैं। मेरा नाम है शुभम और मेरे बारे में कुछ भी जानना है तो आप स्क्रीन से जान सकते हैं। आगे बढ़ते हैं। कुछ नए बैचेस हर वीक अनअकैडमी शुरू करती है। तो सिक्स्थ ऑफ अप्रैल को अपना एक प्लस बैच शुरू हुआ था, जो कि टारगेट IBPS PO और IBPS क्लर्क को कर रहा है। बट अगर वो IBPS PO IBPS clerk को कर रहा है टारगेट, तो क्या वो SBI PO SBI clerk को नहीं करेगा, या आरआरबी पीओ आरआरबी क्लर्क को नहीं करेगा? क्योंकि सारे के सारे एग्जाम्स में हमारा जो सिलेबस है वो तो सेम है ना, बस पेपर का लेवल ऊपर नीचे होता है, है ना। लेकिन हम हर एक लेवल की तैयारी कराते हैं, हर एक लेवल का क्वेश्चन, हर एक टाइप का क्वेश्चन कराते हैं इस पूरे बैच में। तो इस बैच को एनरोल जरूर कर लीजिए। 7 बजे Reasoning की क्लास होती है, आज क्लास होगी सिटिंग अरेंजमेंट का क्लास 4 है आज, ठीक है ना, 7 बजे। <clears throat> चलो, इन सभी बैचेस को एनरोल करने के लिए क्या करना होता है आपको, प्लस बैच परचेज करना पड़ता है, प्लस Subscription परचेज करना पड़ता है, जिसमें आपको लाइव क्लासेस मिलती हैं, स्ट्रक्चर्ड कोर्सेज मिलते हैं, वीकली बेसिस पे आप टेस्ट दे पाते हो और Unlimited Access रहता है आपका सभी बैचेस सभी कोर्सेज के लिए। लेकिन अगर प्लस ना लेके आप आइकॉनिक Subscription लेते हो तो आपको साथ ही साथ इन सब के साथ साथ पर्सनल मेंटोरशिप भी मिलेगी, एक्सपर्ट की गाइडलाइंस भी मिलेंगी, स्टडी प्लानर के साथ साथ स्टडी मटेरियल भी दिया जाएगा और टेस्ट की एनालिसिस भी आप कर पाते हैं। साथ ही साथ रेज हैंड फीचर भी अनलॉक कर लेते हैं, जहां पे अगर आपको कोई भी डाउट आपके लाइव क्लास के दौरान आता है तो आप हैंड रेज करके अपने सारे डाउट्स पूछ सकते हैं, टीचर से बात कर सकते हैं, वर्बली अपने सारे डाउट्स उनको कन्वे कर सकते हैं, ठीक है। अच्छा, जो भी प्लस Subscription का प्राइस है, प्लस Subscription का एक प्राइस है या आइकॉनिक Subscription का एक प्राइस है, वो प्राइस 15 तारीख से, मतलब कि कल से इंक्रीज हो जाएगा। और कितना इंक्रीज हो जाएगा? अप टू 20% की हाइक होगी प्राइस पर। मींस <clears throat> अगर कोई एक Subscription 1000 रुपए का है तो वो 1200 रुपए का हो सकता है, है ना। अप टू लिखा है, मींस कि 12, मतलब मैक्सिमम जो हाइक होगी वो लगभग लगभग 20% तक की होगी, राइट। तो भाई आपको पता है कि हाँ आपके Subscription का क्या प्राइस है, एक साल का, दो साल का आइकॉनिक प्लस, तो उस पर अगर इंक्रीज हो जाएगा तो काफ़ी ज़्यादा अमाउंट इंक्रीज हो जाएगा, वो भी आपको देना पड़ेगा, है ना, बाद में अगर लेते हैं आप तो। उससे बेटर ये है कि आप इसको तो सेव करो, साथ ही साथ टेन परसेंट और सेव कर लो। कोड क्या लगाना है, गर्ग, तो काफ़ी अच्छा डिस्काउंट भी मिल रहा है, काफ़ी पैसे भी बच रहे हैं और आपका जो गोल है वो भी अचीव हो रहा है। अब ये पंद्रह अप्रैल से पहले पहले लेने में एक और फायदा है, वो क्या है कि आपके अप्रैल लास्ट वीक से, लास्ट ईयर की मैं बात करूं, SBI क्लर्क आपका छब्बीस अप्रैल को आया था, तो अप्रैल लास्ट वीक से आपके जो नोटिफिकेशंस है वो आउट हो जाएंगे, शुरू हो जाएंगे। SBI क्लर्क, फिर SBI पीओ, फिर IBPS, sorry RRB clerk, RRB PO, फिर IBPS पीओ, IBPS क्लर्क, इस टाइप से आपके ये सब जो सारे नोटिफिकेशंस हैं ये आउट होना शुरू हो जाएंगे, पेपर्स शुरू हो जाएंगे अप्रैल के लास्ट वीक या मई के स्टार्टिंग वीक से। तो this is the best moment, आप Subscription परचेज करिए, एक साल मिनिमम या फिर दो साल, ठीक है ना। ये कुछ इस तरीके से प्राइस हाइक होगा। आइकॉनिक की अगर करंट प्राइस की बात करूं तो चौबीस महीने का है नौ हज़ार तीन सौ साठ रुपये और बारह बारह महीने का है सात हज़ार आठ सौ रुपये, ठीक है। और अगर मैं यहीं पे प्लस की बात करूं तो प्लस पे चौबीस महीने का है सात हज़ार आठ सौ रुपये और बारह महीने का है छः हज़ार पाँच सौ रुपये। फर्दर अगर इस पर डिस्काउंट चाहिए तो आप एक कोड इस्तेमाल कर सकते हैं, गर्ग, जी ए आर जी। इससे आपको क्या मिलेगा, टेन परसेंट का डिस्काउंट मिल जाएगा, ठीक है। ये कोड यहां पे लगाना होगा, सही है। चलो भाई, तो पहला सवाल आपके सामने आ गया है। आज का पहला सवाल है और सीरीज का छब्बीसवां सवाल है। क्या है ये, स्ट्रेट लाइन है ना, ठीक है। चार मिनट का समय दे रहा हूं, इस चार मिनट में इस पूरे के पूरे क्वेश्चन को धराशायी कर दीजिए, मतलब कि बना के खत्म कर दीजिए, ठीक है। ये टाइमर आपका यहाँ पे लगा हुआ है, इसको फटाफट से सॉल्व करो और Session को एक बार शेयर जरूर कर देना, ठीक है।
डन हो जाए तो लिख देना डन, ठीक है। चलो एक काम करते हैं, अब आगे बढ़ते हैं और इसका आंसर बताइएगा। हाँ हो गया, सेकंड ऑप्शन आ रहा है थर्ड टू द राइट, ठीक है, देखते हैं क्या लिखा हुआ है। अच्छा इधर आ जाओ। हाँ आ, कुछ पर्सन्स हैं, तीन तीन छः दो तीन तीन छः दो आठ, आठ पर्सन्स हैं, स्ट्रेट लाइन में बैठे हैं, ठीक है। इसके बाद क्या लिखा है, some of them facing south, some of them facing north. अच्छा, नोट फेसिंग सेम डायरेक्शन, वो तो सब कुछ पता है, ठीक है। कहने का अर्थात कि एक सिंगल रो में आठ लोग बैठे हैं, कुछ लोग नॉर्थ की तरफ देख रहे होंगे, कुछ लोग साउथ की तरफ देख रहे होंगे। अगर ये बोला जाएगा कि सेम दिशा देख रहे हैं और कोई एक नॉर्थ देख रहा है तो दूसरा भी नॉर्थ देखेगा। और ये बोला जाए कि अगर दो लोग सेम दिशा नहीं देख रहे हैं, विपरीत दिशा देख रहे हैं, उनमें से कोई एक <coughs> अगर नॉर्थ है तो दूसरा साउथ होगा। ओके, तो आगे बढ़ते हैं।
भाई बैंड बज गई है। चलो सब बढ़िया, मजा आ गया। अच्छा कभी तुम लोगों को एक साथ सात आठ छींकें आई हैं, उसके बाद अच्छा बड़ा लगता है लेकिन हालत बैंड बज जाती है। आह, एक दो तीन चार पाँच छः सात आठ, ऐसे ही साथ ही आ, सारी जो है मुझे आठ छींकें आई हैं अभी। ठीक है चलो, तो कहानी क्या है, आठ लोगों को बिठाना है और कुछ लोग नॉर्थ देख रहे हैं, कुछ लोग साउथ देख रहे हैं। आवाज़ हल्की तो नहीं है क्योंकि मेरे कान बंद हो गए हैं, तो मुझे अपनी आवाज़, मतलब होता है ना कि जब आप बोलते हो तो आपको आपकी आवाज़ सुनाई देनी चाहिए, तो हम उससे अपनी फ्रिक्वेंसी पता लगा लेते हैं कि हम कितना तेज़ बोल रहे हैं, कितना हल्का बोल रहे हैं। मेरे कान बंद है इस समय, तो मुझे अपनी आवाज़ हल्की सुनाई दे रही है, तो आप बता देना आवाज़ हल्की तो नहीं आ रही है। Y faces the opposite direction as J, तो Y और J opposite देख रहे हैं। ठीक है, फिर क्या लिखा है, only two people sit to the right of J. J के राइट साइड में सिर्फ दो लोग हैं, तो हम दो पॉसिबिलिटीज बना सकते हैं। ठीक है, J के राइट साइड में सिर्फ दो लोग हैं, ऐसे बना दिया हमने। ठीक है ना, ठीक है, चलो बढ़िया है। एक मिनट रुकना, गेट पे कोई है। चलो, तो अब <clears throat> J आ गया अपना सेकंड टू द राइट, मतलब J के राइट साइड में दो लोग हैं, तो एक पॉसिबिलिटी में हमने J को साउथ दिखा दिया, एक पॉसिबिलिटी में हमने J को नॉर्थ दिखा दिया। ठीक है, Y sit third to the left of J, J <clears throat> का लेफ्ट इधर साइड होगा और Y थर्ड नंबर पे, तो Y इधर आ जाएगा और इधर लेफ्ट हो जाएगा, Y इधर आ जाएगा। सिंपल है। Y और J ऑपोजिट देख रहे हैं ना, तो इन केस अगर J साउथ देख रहा है तो Y नॉर्थ देखेगा, और यहाँ पे J अगर नॉर्थ देख रहा है तो Y साउथ देखेगा। इतना सही है, इतना सही है। चलो अगले पे आ जाओ। एक बार सेशन को शेयर कर दो, अगर नहीं किया आप लोगों ने तो एक बार शेयर कर दो। D faces the same direction as a C, so D and C क्या कर रहे हैं, सेम डायरेक्शन देख रहे हैं। फिर क्या लिखा है, both P and O faces opposite of M, तो P और O है ना, P and O opposite of M. इसका जो मतलब होता है मेरे मेरे डिक्शनरी में इसका मतलब होता है कि पी और ओ सेम दिशा देख रहे होंगे और एम उसकी विपरीत दिशा देख रहा होगा। तो ये मेरी अपने एक नोटेशंस मैंने बना रखे। R sit to the immediate right of C, तो सी के इमीडिएट राइट में आर है। आगे लिखा है only one person sit between C and M, तो सी और एम के बीच में सिर्फ एक व्यक्ति है। Both the immediate neighbours of Y face the same direction, immediate neighbours of Y face same direction, ठीक। J faces north, L है तो जे फेसेस नॉर्थ है, तो ये हमने क्यों बनाया फिर, इसको हटाओ, ठीक है ना, जे फेसेस नॉर्थ हो गया। फिर है O sits third to the left of R, R के लेफ्ट साइड में ओ है थर्ड नंबर पे। Only one person between Y and R, okay, Y and R. P does not sit at any of the extreme end of the line, तो पी एंड पर नहीं है, ठीक है। अब देखिए भाई, वाई से हम आर इधर भी ले जा सकते हैं, वाई से आर इधर भी ले जा सकते हैं, कहीं पे भी लेके जाएंगे हमारे को सी मिल जाएगा, वहां से आर से सी मिल जाएगा, आर से ओ भी मिल जाएगा हमें, है ना, और सी से एम मिल जाएगा। चलो भाई अब जरा इधर ही आ जाते हैं। आर ये है, why are, अगर वाई से मैंने आर यहां रखा तो आर से सी इधर आएगा, सी से एम इधर चला जाएगा, है ना। अच्छा जी, ओके, और आर से दो छोड़ के ओ, अब देख लो यहीं पे वॉयलेट हो गई ये कंडीशन। कैसे देखो, वाई से अगर आर हमने यहां रखा तो सी और आर पड़ोसी हैं, सी यहां पे आ जाएगा, सी और एम में एक का गैप है, एम यहां आ जाएगा। अब आर और ओ में दो का गैप है, आर से ओ नहीं आ पाएगा, कंडीशन गलत हो गई, ठीक है, तो इसको क्या कर दो, हटा दो। अब दूसरी कंडीशन उठा लो, वाई और आर में आर यहां पे आएगा और सी यहां पे आएगा, सी के इमीडिएट राइट साइड में आर है तो सी के इमीडिएट राइट साइड में आर, ठीक है। सी और एम में एक का गैप है, सी से एम इधर आ जाएगा। आर और ओ में दो का गैप है, आर से ओ इधर नहीं आएगा, आर से ओ इधर जाएगा। ओ के सॉरी are के लेफ्ट साइड में है, आर के लेफ्ट साइड में, आर का लेफ्ट उधर कब होगा, जब ये साउथ देखेगा, ठीक है, इतना हो गया। वाई के दोनों पड़ोसी सेम देख रहे हैं, वाई का एक पड़ोसी नॉर्थ, दूसरा पड़ोसी भी नॉर्थ। एम अगर नॉर्थ देख रहा है तो ओ और पी साउथ देखेंगे, तो ओ साउथ देखेगा, ठीक है। अच्छा जी, <clears throat> इसके बाद में डी और सी सेम देख रहे हैं, वो तो ठीक है, वाई और जे ठीक है। हाँ, एक चीज एंड पर नहीं थी ना, P does not sit at any of the end, तो पी यहां नहीं आएगा, पी यहां पे आ जाएगा। बचा हुआ जो पर्सन है वो कौन है, J Y O D C, J Y O D नहीं हुआ है ना, डी यहां पे आ जाएगा। डी और सी सेम देख रहे हैं, सी नॉर्थ तो डी भी नॉर्थ, पी और ओ सेम देख रहे हैं तो पी और ओ सेम देख रहे हैं। ये आपका बनके तैयार हो गया, सही है, ये आपका बनके तैयार हो गया, ठीक। चलो तो इसका फाइनल अरेंजमेंट जो, जो है यहाँ पे आप देख सकते हो। कितने लोग नॉर्थ देख रहे हैं, दो तीन चार, और चार लोग साउथ देख रहे हैं। नॉर्थ की संख्या एक बार देख लो, डी एम सी और जे, डी एम सी और जे, बाकी सब साउथ, ठीक। तो ये आपका सही बनके एकदम तैयार हो गया। क्वेश्चन नंबर 27 करिए, एट पर्सन है, अलग अलग तरीके से लोगों को अरेंज करना है, अपने हिसाब से करिएगा। चार मिनट का समय मैं फिर से दे रहा हूं, इस क्वेश्चन को जल्दी से बना लीजिए, ठीक है। यहां पे टाइमर लगा हुआ है, सेशन को एक बार शेयर कर दीजिएगा और पसंद आ रहा हो तो लाइक कर देना, जब बन जाए तो डन लिख देना, ठीक है।
ओके, तो अब जरा बताना ट्वेंटी सेवेंथ का आंसर क्या होगा? ट्वेंटी सेवेंथ का आंसर क्या होगा बताइएगा।
Who among the following has the exam at 8 a.m. Sorry 8 p.m. on Wednesday? बताइएगा, आंसर करिए। ऑप्शन 4 एडवर्ड। चलो देखते हैं <clears throat> क्या लिखा है। 8 पर्सन है, A B C D E F G H have exam on Monday, Wednesday, Friday, Sunday. Okay, so Monday, Wednesday, Friday, Sunday, Monday, Wednesday, Friday, Sunday, ठीक है। और टाइमिंग क्या है? 8 और 2। यहां पे दिक्कत आई होगी, मजा आ गया भैया। ये जिस चीज, जिस बच्चे ने ये चीज नोटिस कर ली ना, मजा आ गया भाई। देखो 8 पीएम और 2 पीएम में पहले क्या बजता है? पहले क्या बजता है? 2 पीएम बजता है, फिर 8 पीएम आता है। बज गए 12। तो पहले 2 पीएम लिखना, फिर 8 पीएम लिखना है। 2 पीएम एंड 8 पीएम। समझ में आई बात? अगर ये चीज किसी ने भी नोटिस करी और इसको सही किया तभी ये क्वेश्चन सही बन पाएगा, वरना इतना हलवा क्वेश्चन भी आपको 12 बजा देगा आपके। ठीक है, आ जाओ भाई, अब कहानी शुरू करते हैं। Bhanu's exam is on Wednesday, ठीक है, तो भानु यहां पे आ जाएंगे। There is one exam scheduled between Amala and Bhanu. Okay, so A and B के बीच में ए एक एग्जाम है। Dolly and Chinu have exam on the same day, so D and C same day पर है, ठीक है ना, सेम टाइम भी हो सकता है, सेम डे भी, तो सेम डे पर है, ठीक है। आगे बढ़ते हैं, हम्म, ठीक है। इसके बाद क्या है, Ganesh has an exam at 8 PM of one of the day, so Ganesh at 8 PM, ठीक। Amala's exam is on either Monday और ऑन वेंसडे। अब देखो यार, अगर अमाला को हम देखें, बी से ए का कनेक्शन है ना, तो भानु अगर, अच्छा क्या बोल रहा है, अमाला या तो मंडे या वेंसडे, तो वेंसडे तो हो ही नहीं सकता, अमाला कभी भी वेंसडे तो हो ही नहीं सकता क्योंकि भानु वेंसडे पर है और भानु और अमाला में क्या है, एक का गैप है। तो अगर भानु वेंसडे पर है तो अमाला कभी भी वेंसडे पर नहीं हो पाएगी, मतलब अमाला कहां जाएगी, मंडे पर जाएगी। अब मंडे पर कैसे जा सकती है समझो, भानु अगर दो पीएम पर है तो अमाला भी दो पीएम पर हो जाएगी, और भानु अगर एट पीएम पर है तो अमाला भी एट पीएम पर हो जाएगी। ये दोनों पॉसिबिलिटीज हो सकती हैं। तो देखेंगे, मेरा तो मन टू पीएम से शुरू करने का होगा, लेकिन अगर ये नहीं बनेगी तो फिर एट पीएम पर रख देंगे। आगे ही कहानी देखते हैं, क्या पता कुछ और मिल जाए। <coughs> Exam of Hamza is immediately after Cheenu, तो चीनू के जस्ट बाद में हमजा का है, ठीक है। The number of exams between Amala and Edward is same as the number of exams between Dolly and Ganesh. So Amala and Dolly and Ganesh, ठीक है ना, Amala Edward, Dolly Ganesh. Exam of Francis, अब ये जो एक एक का डैश बनाया ना, इसका ये मतलब नहीं कि एक का गैप है, इसका ये मतलब है कि अमाला और एडवर्ड के बीच में जितना भी मामला है वो डॉली और गणेश के बीच में सेम है, वही है, ठीक है ना। एक का डैश का मतलब ये मत समझना कि एक एक का गैप है, बस वो तरीका होता है अपना बनाने का, ठीक। Exam of Francis is somewhere before Ganesh, so Ganesh से पहले फ्रांसिस का एग्जाम है, कितना पहले ये नहीं पता। चलो भाई भानु से शुरू कर लो, भानु अमाला। अब कुछ मिल रहा है क्या? कुछ नहीं मिल रहा भाई, क्या करें? DC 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 DC, okay, DC DC DC. देखो डी और सी है, सी के जस्ट बाद में है, ये क्या है, हमजा, हमजा है, है ना, सी के जस्ट बाद में हमजा है और डी और सी एक साथ है, एक ही दिन पर है। तो डीसी या तो फ्राइडे पे एक साथ होंगे या फिर संडे पे एक साथ होंगे। अगर डीसी संडे पर एक साथ है तो सी के बाद में हमजा नहीं आ पाएगा, तो डॉली और चीनू ऐसे ही रखने पड़ेंगे हमें, और हमजा फिर यहां आ जाएगा, ठीक है ना। इसके अलावा अपना कुछ नहीं हो पाएगा, इसके अलावा कोई सिंगल पॉसिबिलिटी नहीं है। डॉली चीनू, इसके बाद में तुरंत हमजा, करेक्ट है। अच्छा जी, इसके बाद अब एडवर्ड अपना, अच्छा डॉली और गणेश, गणेश भी आ जाएगा ना, ठीक है ठीक है ठीक है ठीक है। अब यहां पे आपको कैलकुलेशन करनी पड़ेगी कि अमाला अपने पास में है और डॉली अपने पास में है, एडवर्ड और गणेश रखने हैं, जिसमें से गणेश के लिए एक पॉसिबिलिटी है कि हाँ भाई वो एट पीएम पर है और एट पीएम की जगहें भी अपने पास काफी सारी खाली हैं। देखो भाई, अगर डॉली यहां पे है तो एक दो एडवर्ड यहां पे आ सकता है, डॉली से एक दो एडवर्ड यहां आ सकता है, ठीक है। सो अमाला से क्या दो के गैप पर एडवर्ड, ओ, क्या है गणेश, सॉरी डॉली से एक दो गणेश यहां पे आ सकता है, तो अमाला से एक दो एडवर्ड यहां पे पॉसिबल है, पॉसिबल है, ठीक है ना। अच्छा जी, ये सब कर दोगे तो गणेश से पहले फ्रांसिस भी आ जाएगा, बिल्कुल आ जाएगा। <coughs> सॉरी, अगर डॉली से तुमने तुरंत पहले, डॉली से तुरंत पहले क्या कर दिया, गणेश रख दिया, तो अमाला के तुरंत बाद में एड, हाँ अमाला के तुरंत बाद में एडवर्ड आएगा, है ना, ये है ना एडवर्ड और डॉली गणेश। अगर डॉली से तुरंत पहले गणेश रख दिया तो अमाला के भी तुरंत बाद में एडवर्ड आएगा। अब गणेश के बाद में फ्रांसिस हो जाएगा, गणेश के बाद में फ्रांसिस हो जाएगा। अच्छा जी, अगर डॉली से ऊपर लेके गए तुम किसको, गणेश को, एक दो के गैप पर गणेश को ऊपर लेके गए तो अमाला से एक दो के गैप पर एडवर्ड तो आ जाएगा फिर से, लेकिन गणेश के नीचे फ्रांसिस आएगा, तो फ्रांसिस फंस जाएगा। ये जो फ्रांसिस है ना ये फंस जाएगा। तो डॉली से अपन गणेश को यहां रखेंगे, अमाला से एडवर्ड को हम यहां रखेंगे और बचा हुआ फ्रांसिस यहां पे आ जाएगा। ये बनके तैयार होगा। सही है, ठीक है, हाँ जी। सो प्रॉब्लम आई होगी, मैं समझ पा रहा हूं, और वो यहीं पे फंसे हो गए आप लोग, है ना। आपने आठ और दो ऐसे रख दिया होगा, फिर गड़बड़ हो गया होगा क्योंकि गणेश आठ पर है, यहीं फंसे हो गए आप, यहीं बैंड बज गई होगी। ठीक, चलो। So who among the following at 8 PM Wednesday, 8 PM Wednesday is Edward, answer Edward is correct. ठीक, चलिए अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं। ये इसका आगे आ जाओ, हाँ ये इसका फाइनल अरेंजमेंट है और इस चीज का ध्यान रखिएगा कि एग्जाम में भी आपको ये शफल करके दे सकते हैं, आगे पीछे हो सकता है, आपको पता लगाना पहले क्या बजता है। ठीक है, चलो। सो ट्वेंटी एट्थ क्वेश्चन करिए, इसका सोल्यूशन करिए और जब बन जाए तो एक बार कमेंट बॉक्स में डन लिख देना। चार मिनट का समय दे रहा हूं। इज फोर मिनट्स सफिशिएंट? हाँ सफिशिएंट है, बनाओ। ठीक है, ये आपका यहाँ पे चार मिनट का टाइमर रख दिया हमने।
ओके, तो भाई इसका आंसर बताने का कष्ट करें। Who among the following live on the floor number 3? ठीक है, the one who like Panasonic. <clears throat> देखते हैं, 7 पर्सन अलग अलग फ्लोर पे, पर्सन्स और उनके डिफरेंट डिफरेंट कंपनीज के मोबाइल। ठीक है, तो 7 6 5 4 3 2 1, यहाँ पे पर्सन्स लिख देंगे, यहाँ उनके ब्रांड्स लिख देंगे। Only 3 people live above the floor on which Jaya lives. तो जया के जस्ट ऊपर सिर्फ 3 लोग हैं। Only 1 person live between Jaya and Oppo. तो ओप्पो यहां भी आ सकता है, ओप्पो यहां भी आ सकता है। Rahul lives immediately below the one who likes Samsung. फिर the one who likes Samsung lives on the even numbered floor. Only 3 people live between the one who likes Oppo and Apple. Oppo 1 2 3 Apple. अच्छा जी, तो अब देखो ओप्पो और एप्पल इसी तरीके से आ पाएंगे, हाँ या ना? देखो जया से ओप्पो यहां गया तो एप्पल यहां जाएगा, जया से ओप्पो यहां गया तो एप्पल यहां जाएगा। अब आगे कोई कंडीशन में कुछ पता चल जाएगा कि ओप्पो और एप्पल में अगर कुछ कंफर्मेशन मिल रही है तो मिल जाएगी। अभी हमने ऐसे रख दिया ताकि ये पता रहे कि हाँ ओप्पो और एप्पल से ये जगह ऑक्यूपाइड है। आगे बढ़ते हैं। Neeraj lives immediately below Reena. फिर क्या है? Neeraj does not like Apple, only two people live between Arun and the one who likes Panasonic. Neeraj को क्या पसंद नहीं है? एप्पल पसंद नहीं। मुझे लगता है कि यही वाली बात जो है, नीरज को एप्पल पसंद नहीं है, यही वाली बात हमारी जो है ये पॉसिबिलिटी को रिड्यूस करेगी एप्पल और ओप्पो को। रीना और नीरज कहीं पे आएंगे, या तो नीरज यहाँ पे आएगा या फिर नीरज यहाँ पे आएगा, तो वहां से फिर हमें एप्पल को हटाना पड़ जाएगा। देखेंगे। Okay, the one who likes Panasonic live below the floor on which Arun. अच्छा, अरुण के नीचे है, ठीक है, तो ये टिक लगा दिया। The one who like Sony does not live immediately above और इमीडिएटली बिलो अरुण। तो अरुण के पड़ोस में सोनी नहीं है। Nitin does not live immediately above और इमीडिएटली बिलो जया। तो नितिन, नितिन इन दोनों जगहों पर नहीं है, जया के जस्ट ऊपर जस्ट नीचे नहीं है। Amit does not like Nokia. Amit को नोकिया पसंद नहीं है, अमित को नोकिया पसंद नहीं है, ठीक है। जरा सैमसंग और राहुल को पकड़ लेते हैं, ठीक है ना, ये एक चीज है। या फिर अरुण और पैनासोनिक को पकड़े। अरुण पैनासोनिक, अरुण पैनासोनिक, अरुण एक दो पैनासोनिक, अरुण। एक काम करते हैं, सैमसंग और राहुल को पकड़ते हैं, क्योंकि यहाँ पे इवन वाला खेल है ना, तो सैमसंग इवन पे अपने पास सिर्फ एक ही जगह बच रही है, क्योंकि छठा नंबर भी बुक है, दूसरा नंबर भी बुक है, तो सैमसंग तो सिर्फ एक ही जगह पर आ पाएगा। सैमसंग आ गया तो राहुल आ जाएगा। तो कुछ तो मामला ऑक्यूपाई हुआ ना, कुछ तो <coughs> जगह ऑक्यूपाई हुई। अब अरुण कहाँ कहाँ आ सकता है ये समझो। सातवें पे आया तो पैनासोनिक नहीं आ पाएगा, छठे पे आया तो पैनासोनिक आ जाएगा, पांचवें पे आया तो पैनासोनिक नहीं आ पाएगा, चौथे पे आ नहीं सकता। तो अरुण के लिए सिर्फ एक ही जगह बची, छठी नंबर की। अरुण यहां पे आया तो पैनासोनिक यहां पे आ जाएगा।
ठीक है, अब ये देखना, रीना और नीरज ये दोनों एक साथ हैं, रीना नीरज यहीं पे आ सकते हैं। ठीक है, रीना और नीरज यहीं पे आ सकते हैं। यार नीरज एप्पल नहीं है ऐसा बोला गया है, यहाँ पे तो कुछ कंफर्म नहीं हो रहा है, क्या कुछ हमने गलत तो नहीं बना दिया? Neeraj lives immediately above Reena है ना, रीना के जस्ट ऊपर है ना कि नीचे। वही मैं सोचूं क्योंकि इस इंफॉर्मेशन का मुझे यहीं पे इस्तेमाल फिट हो रहा था, मतलब यहीं पे लग सकता था फिट। हाँ देखो लिख भी दिया बच्चों ने, ठीक है ना। देखो अब ना इतने क्वेश्चंस कर लिए हैं कि कंडीशन को पढ़ के समझ में आ जाता है कि ये चीज किस लिए बोली गई है। तो ये आप लोगों के साथ भी होता होगा। Neeraj lives immediately above Reena, तो रीना के जस्ट ऊपर नीरज है और नीरज एप्पल पसंद नहीं करता है, तो नीरज यहां पे आ जाएगा और रीना यहां आ जाएगी। ठीक है, अच्छा जी, अरुण का जस्ट ऊपर नीचे सोनी नहीं है, तो सोनी यहां नहीं आएगा, सोनी यहां आ जाएगा। ठीक, फिर क्या लिखा था, नितिन जो था पांचवें नंबर पर नहीं है, नितिन यहां पे आ जाएगा। एक पर्सन बचा है, कौन है वो, कौन है, कौन है, कौन है, कौन है, ढूंढो उसे, ढूंढो उसे, ढूंढो उसे। अमित, अमित नहीं लिखा है ना कहीं पे, अमित, ठीक है, अमित नोकिया नहीं है तो नोकिया यहां आ जाएगा। ठीक है, एक ब्रांड बचा, कौन सा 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 बचा, इंटेक्स, इंटेक्स बचा, इंटेक्स बचा। ठीक है, ओके, यहां आ जाएगा एप्पल, यहां आ जाएगा ओप्पो, ये बन के तैयार हो गया, सही, ओके डन है। क्वेश्चन अच्छा था, इंटरेस्टिंग था, नॉर्मल सा क्वेश्चन था, बस हल्का सा, बहुत ही हल्का सा कह सकते हैं हम इसे, लेंदी था। Who among the following live on third floor? Third floor पे कौन है? राहुल पैनासोनिक, तो राहुल पैनासोनिक में सिर्फ पैनासोनिक। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़े, ये इसका फाइनल अरेंजमेंट है। अगले क्वेश्चन की तरफ बढ़ते हैं और अगले क्वेश्चन पर बढ़ने से पहले अग, एक बहुत ही इंपॉर्टेंट बात आप सभी लोगों से बोलनी है कि आस्क का डाउट नाउ इस फीचर का इस्तेमाल सभी लोग कर सकते हैं, चाहे आपके पास Subscription है या नहीं है। आपको बस करना यह है कि जो भी आपका सवाल है आस्क का डाउट नाउ पे क्लिक करके वेबसाइट पे जाओ या एप्लीकेशन पे आस्क का डाउट नाउ पे क्लिक करो। क्लिक करने के बाद जो भी सवाल है उसको क्रॉप करो और सबमिट कर दो। लैंग्वेज वहां पूछी जाएगी किस लैंग्वेज में आपको सोल्यूशन चाहिए, वो लैंग्वेज सेलेक्ट कर लो, हिंदी इंग्लिश जो भी आपको चाहिए होगा। और भी बहुत सारी लैंग्वेजेस होती हैं। <clears throat> तीन डाउट्स एक साथ पूछ सकते हैं आप। और बाकी कनेक्ट होने के लिए टेलीग्राम चैनल भी ज्वाइन कर सकते हैं, Shubham Garg Reasoning. इस टेलीग्राम चैनल पर आपको जो भी आप डिमांड करोगे वो मिल जाएगा। मतलब कि कोई अगर प्लेलिस्ट चाहिए, कोई बेसिक से कोर्स चाहिए, कोई पीडीएफ चाहिए, कोई आपको इंफॉर्मेशन चाहिए, कोई डाउट पूछना है, वो सब कुछ आपको यहाँ पर मिल जाएगा। ठीक है, चलो अगले क्वेश्चन पर चलते हैं, क्वेश्चन नंबर ट्वेंटी नाइन्थ, और ये रहा आपका ईयर बेस्ड क्वेश्चन, इसको करिएगा।
बनाइए, ठीक है।
हम्म, क्या हुआ, सॉल्व हुआ या नहीं? तो काफी छोटा सा क्वेश्चन है, इसमें भी टाइम लगाओगे?
Okay, so question number 29th का ऑप्शन आ रहा है पी, दैट इज 3, है ना, देखेंगे। ओके, तो जरा देख लेते हैं क्या है। ईयर बेस्ड है, 8 पर्सन है, 8 डिफरेंट ईयर्स में पैदा हुए हैं, 1969, 72, 76 AD, 82, 90 and then 94, 96। ठीक है, फिर क्या लिखा है, 2020 is the base year. सो 96 के हिसाब से 2020 वाला इंसान, मतलब 2020 के हिसाब से 96 वाला इंसान 24 साल का हो गया, 2 साल ऐड किया 26 हो गया, 4 साल ऐड किए 30 हो गया, 8 साल ऐड किए 38 हो गया, 2 साल ऐड किए 40 हो गया, 4 साल ऐड किए 44 हो गया, यहाँ 4 किए 48 हो गया और यहाँ 3 किए तो 51 हो गया। ठीक है, एजेस सही निकाली एक बार बता देना, कमेंट सेक्शन में बोल देना कि हाँ सही है। Okay, P is not the youngest of all, so P यहां पे नहीं आएंगे। W was born before Q, but W was not the eldest among them, so W यहां नहीं आएगा। And W was born before Q. U is 4 years younger than Q. U is 4 years younger than Q. ठीक है, फिर है <coughs> only 3 people born after R. R के बाद में सिर्फ 3 लोगों का जन्म हुआ है। V was born either just after or just before R was born. तो V, V, ठीक है। T's age is 1 more than the perfect square number. Perfect square number से एक ज्यादा। अच्छा, 24 आया है ना अपना मिनिमम 24 आया है, मतलब जो परफेक्ट स्क्वायर से एक ज्यादा होगा वो होगा 26। क्या 26 है? हाँ है। परफेक्ट स्क्वायर से एक ज्यादा 37, 37 है क्या? नहीं। परफेक्ट स्क्वायर से एक ज्यादा 50, 50 है क्या? नहीं है। तो 26 ही एक बचा, कौन होगा वो 26? टी होगा, तो टी यहां पे आ गया। इतना सही है। परफेक्ट स्क्वायर से एक ज्यादा 26 हो गया, या 37 होता या फिर 50 होता, जो कि नहीं है हमारे पास। ओके, तो अब क्या करें, कुछ तो करना पड़ेगा। हम्म, ठीक। क्यू, एक मिनट, U was four years younger than Q था ना, U was four years younger than Q है, ठीक है ना। हम्म, किसी ने नोटिस भी नहीं किया क्या, बताया नहीं आप लोगों ने, ये चीज गलत लिख दी थी हमने। तो क्यू बड़ा है यू से और चार साल का गैप है, ये चार साल का गैप यहां पूरा कर सकते हैं हम, है ना, और कहीं तो पूरा नहीं हो सकता इस वाले केस में। हाँ ठीक है, तो क्यू यू इस वाले केस में आ जाओ, चार साल का गैप यहां भी पूरा हो सकता है, यहां भी पूरा हो सकता है, ठीक है। और क्यू के ऊपर डब्ल्यू है, अच्छा इस वाले केस में देखो डब्ल्यू यहां आएगा और डब्ल्यू आ नहीं सकता, ये गलत हो गया, ठीक है। तो अब यही रेप्लिका अगर यहां पे हम क्रिएट कर देंगे कि क्यू यहां रख दिया, यू यहां रख दिया, तो फिर से वही वाला कलेश हो जाएगा। तो उस कलेश से बचना है तो क्या करेंगे, क्यू और यू को एक नीचे शिफ्ट कर देंगे, क्यू यहां पे, यू यहां पे। देखो चार का गैप हो गया, सेवेंटी सिक्स और एट्टी। क्यू के ऊपर डब्ल्यू है और डब्ल्यू सबसे ऊपर नहीं होगा, पी नीचे नहीं होगा तो पी यहां पे आ गया, बचा हुआ जो पर्सन है वो यहां आ जाएगा, P Q R S, S बचा हुआ है, एस बचा है ना, हाँ एस बचा है, वो आपका बनके तैयार हो गया। तो आपसे क्या पूछा गया था, आपसे आपसे पूछा गया था who among the following is oldest, oldest is P, हाँ सही सही है ना, चलो जी ओके। आरुष क्या हो गया बताओ, ये इसका फाइनल अरेंजमेंट है। और अगले सवाल पर चलते हैं, आज का आखिरी क्वेश्चन है। Seven boxes are placed in a linear stack. अच्छा लीनियर स्टैक में है, लीनियर स्टैक ऐसे है, स्टैक है ना, तो ऐसे हो जाएगा टॉप टू बॉटम, ठीक है बनाइए, चार मिनट का समय दे रहा हूं, यहां टाइमर लगाए, ठीक है। Session पसंद आ रहा है तो लाइक कर देना, कोई बात नहीं आरुष, आखिरी क्वेश्चन बचा है इसको कर लेना, फिर अपन मिलते हैं प्लस क्लास में सात बजे, ठीक है, करिए इसको।
ओके, तो <clears throat> आगे बढ़ते हैं, क्वेश्चन नंबर थर्टी का आंसर करिए।
हाँ भाई, तो ऑप्शन नंबर थ्री आ रहा है, दैट इज यू। ओके चलो लेट्स सी क्या हो सकता है, देखेंगे क्या लिखा है। सेवन बॉक्सेस है वन अबव द अदर, ठीक है, तो सेवन है एट है, तीन तीन छः सात है, ठीक है, सात छः पाँच चार तीन दो और एक। ये ऐसे क्यों लिखा है मैंने, क्योंकि हमेशा पहला बॉक्स सबसे नीचे, फिर दूसरा, फिर तीसरा, फिर चौथा, पांचवा, छठा, तो वही सीरीज हमने अपनाई है। लिखा क्या है, a box, uh, T is placed at the third position from the bottom. So T is third position from the bottom. V is not a square shaped box. So V is not a square shaped box. Y is a cir-, not a circular. अच्छा, the circle shaped box is placed just above pentagon. ठीक है, W is a hexagon shaped, but it is not placed on the odd numbered position. So W is hexagon, not placed on odd number. Box S is placed at the second position from the top. V is placed just above Y. Diamond shaped box is placed just above square shaped, just below rectangle. ठीक है, तो diamond, square, rectangle, ऐसा ही तो बोला है। Diamond just above square, just below rectangle. X is pentagon and is placed at the fifth number. Number. X pentagon, pentagon से कुछ रिलेटेड था, सर्कल था। हम्म, ठीक है, ओके। ई वन पे है डब्ल्यू हेक्सागन, ई वन पे डब्ल्यू हेक्सागन यहां पे आ सकता है, यहां पे आ सकता है। अब डब्ल्यू हेक्सागन से रिलेटेड और कुछ है क्या? नहीं। अच्छा, सबसे पहले हम वी और वाई को रख सकते हैं ना, वी और वाई को, तो अब डब्ल्यू और हेक्सागन यहां आ जाएगा, ठीक है। अच्छा जी, इसके बाद वी स्क्वायर नहीं है, वाई सर्कुलर नहीं है, वाई सर्कुलर नहीं है, वी स्क्वायर नहीं है, ठीक है। रेक्टेंगल, डायमंड और स्क्वायर तो एक ही जगह पर आ सकते हैं। रेक्टेंगल क्या है, डायमंड, ठीक, एक बचा है, कौन है वो? <clears throat> ढूंढो उसे। S T U V, S T U V, U बचा है ना। और कौन सी शेप बची है? ट्रायंगल बची है ना, ट्रायंगल नहीं आई अभी तक, ट्रायंगल बची है। ठीक, ये बन के आपका तैयार हो गया, सही। चलो ओके जी, तो हाँ ये सही है, यू आ जाएगा आपका ट्रायंगुलर, एकदम सही, एकदम बढ़िया, बहुत ही शानदार, बहुत ही बढ़िया। तो आज के पांच क्वेश्चंस हमारे कंप्लीट हुए हैं। अब जरा एक बात समझ लीजिए, क्वांट्स का मॉक आपका डेली बेसिस पे चल रहा है सुबह साढ़े आठ बजे। थर्टी फाइव क्वेश्चंस यहाँ पे आपको डिस्प्ले करे जाते हैं, बढ़िया लेवल के होते हैं, क्लर्क लेवल के तो नहीं होते, प्रीलिम्स लेवल का पूरा का पूरा मॉक रहता है, सॉरी पीओ लेवल का। और साथ ही साथ Reasoning का सुबह दस बजे आपका मॉक होता है, यहाँ पे भी आपको थर्टी फाइव क्वेश्चंस दिए जाते हैं, ये भी पीओ लेवल के होते हैं। तो काफी जबरदस्त दोनों तरीके से मॉक चल रहे हैं। इन दोनों मॉक्स में पार्टिसिपेशन जरूरी है। टेलीग्राम चैनल को ज्वाइन कर लीजिए, सर्च कर लेना Shubham Garg Reasoning, आपको मैं मिल जाऊंगा। बाकी कॉम्बैट आपका चौबीस तारीख को होने वाला है और प्रोफाइल जरूर फॉलो कर लीजिएगा। रिपोर्ट एंड विन में क्या है कि कोई भी अगर इनअप्रोप्रिएट कंटेंट आपको इस चैनल पर नजर आता है तो आप उसे रिपोर्ट कर सकते हो। रिपोर्ट करने के लिए डिस्क्रिप्शन बॉक्स में एक लिंक दिया गया है बग्स एंड बाउंटी प्रोग्राम के नाम से, उस पर क्लिक करिए, जो भी डिटेल्स आपसे मांगी जाए उन्हें फिलअप कर दीजिए। रिपोर्ट जब सबमिट हो जाएगी तो हमारी टीम उसको वेरीफाई करेगी। अगर वो रिपोर्ट सही है और आप पहले इंसान हैं उस चीज़ को रिपोर्ट करने वाले, तो आपको अमेजॉन वाउचर दिया जाता है। ठीक है, चलो बाकी प्राइस बढ़ने वाले हैं पंद्रह तारीख से। Today is fourteen and tomorrow will be the fifteenth of April. तो कल से आप, कल के बाद से आपके प्राइस Subscription वाले बढ़ जाएंगे। सो मेक श्योर कि आज या फिर कल ही आप Subscription परचेज कर लें। ठीक है, चलो सो Session को लाइक कर दीजिएगा, शेयर कर दीजिएगा, चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। प्लस क्लास है हमारी सात बजे, तो लगभग पचास मिनट बचे हैं, पचास मिनट के बाद में सात बजे आपकी प्लस क्लास होगी। आज सिटिंग अरेंजमेंट की चौथी क्लास होगी, तो उसमें जरूर पार्टिसिपेट करें। ठीक है, चलो बाय, टेक केयर, ख्याल रखिएगा, do like and share the session.